नमस्कार बहुत बहुत स्वागत में आपको आपका हमारे दिजिटल प्रैट्पॉर्म पर मैं आपके साथ बुचा राथ हो शर्मा और देखें कि आज के हमारे टॉपिक है कि बार-बार पसर रही जुबान आपके पिहार में नेता क्यों हो रही के काम आज इसी पर हम चर्च में आपको मेरे साथ मेरे सेयोगी सौरभ कुमार मौजू ने डिसकॉशन के लिए और जो राश्नितिक मेंवान हमें कुछी देर में जॉइन करने वाले हैं अब उनकुमार आप देख रहे हैं आज जेडी से हमारे साथ चुल गए हैं और सौरभ आपका भी स्वागत कुछी तो सौरभ श्रिवात आपसी कर रही हूं जरा समझना चाओंगे क्योंकि सौरभ यह सिर्फ बिहार की बात नहीं है या सिर्फ दोसार चॉबिल्स के इन चुनावों की बात नहीं है आप लोग सभार चुनाव देखतीचे आप किसी भी राज्जे में होने वाले विधान सभ चुनाव देख लीजे मुद्व पर शुरुबात में तो बात होती है लेकिन जैसे जैसे हम चुनाव की नदीक आ जाते हैं वो तो से हटकर यह चुनाव व्यक्तिगत तीखा टिपड़ी पर चला जाता है तो क्यों ऐसे ठिपिया नजर आती है और इस पार में हम वहीं रहे हैं बिहार का आप एक्जापल लें जिए नितीश कुमार पिश्के तुनो किस तरह से जालो की परिवार पर तंच कसते नजर आए जुबान कैसे पिसल रही है क्या इसके पिछे आप बड़ी वज़ा देखते हैं सौर्ट जी बिलकुर पूजा सबसे बड़ी वज़ा ह है कि नेताओं का टेंशन और फ्रस्टेशन अगर आप चुनाओ परचार में जा रहे हैं तो नीशी तोर पर आपको भासा की मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए कारान कि आप जनता को संबोधित कर रहे हैं और सबसे बड़ी वात है कि आप एक बड़े नेता हैं और 30-40 साल आपको सुन रही है उनको भी उनके मन में भी कहीं ना कहीं ठेस पहुचेगा उनको भी लगेगा कि मैं इस नेता को इतने दिन से आदर्स क्यू मान रहाता है लेकिन सबसे बड़ी वात है कि एक फ्लो में अगर आप टेंसन में रहते हैं फ्रस्टेशन में रहते हैं तो एक दो सरहां चैंड कि शुनाओं में, और अभी से ये हाल है कि मन्स से ये कहा जाता है कि आपने देखा कि वो कितने बचे पैदा कर लिया तो ये आज की बात तो है नहीं ये पूरे बिहार को पता है कि लालू परसाद यादव के साथ बेटी और दो बेटे हैं ये सब को पता है तो इतने दिनों के बाद अगर आप मन्स से आगर 10-12 मिनिट का अगर आप भासन होता है आपका तो आप ये सब आपको बोलने की जरूरत क्या है निशी तुरुप से निशी कुमार के पास बोलने के लिए काफी कुछ है कारण उन्होंने बिहार के लिए काफी कुछ किया है कई उपलब्दिया है जो कि वो जन्ता के सामने रख सकते हैं और मुझे लगता कि 2005 के बाद जो बिहार में इस्थिती और परिस्थिती बदली है इस बात का वो जिक्र कर सकते हैं और वो करते भी हैं लेकिन इसके अलावा अगर नितीश कुमार जैसा नेता या फिर जवाब अगर ते जस्वी यादब दे रहे हैं त तो आप भी उसी रास्ते पर जा रहा है ना आप भी उसको कंट्रोल नहीं कर रहा है तो निशित रूप से इसमें दोस एक आदमी का नहीं है इंडिया गटवंधन की बात नहीं कर सकते हैं उनके नेताओं की नहीं कर सकते हैं इंडिये गटवंधन यानि दोनों तरफ से आर पूर्णिया को लेकर आजकल बहुत बहुत हो रहे हैं तेजस्वी आदर अब ये जबान पिखिए या इंटेंशनली तेजस्वी आदर भी कहा है कि पूर्णिया से पूर्णिया की जनता अगर इंडिया कट बंधन को वोट नहीं देरें वीमा भार्ती को मत दीजे वोट अग पूजा जी आपका जो शवाल है और सचाय और हकिकत है कि इस तरह का बयान अगर पूरा उनका भासंग को सुनेंगे तो इस तरह का बयान कहीं है ही नहीं कि आज तो इंडिये तो उनको भी नहीं उनके कुछ भासन के कुछ अंस को चलाया जा रहा है लेकिन सच्चाई यह है पूजा जी उनका यह हर जगह बोलते हैं कि बिहार में ही नहीं बलकि पूरे देश में दो धराओं के बीच लराई है इंडिया बनाम एंडिये जो इंडिया के साथ है पूर्णिया की भातन में पूर्णिया की बात कर रहा हूं पूरे भातन को सुनिये आप विस्तार से लेकिन दुर्भाग यह हैं विक्कर जो छपते हैं अख़वार और ऐसे पश्कार को इतिहास माफ नहीं करेगा हमारे निता तो बार बार आज भी कह रहे हैं कल भी कहते आए हैं कि मुद्दा बनाम मोदी के बीच लराई है इंडिया बनाम इंडिये के बीच लराई है जो इंडिया के साथ नहीं है वो निश्चित रूप से गोडसेवादी के साथ हैं देश तोरक पार्टी के साथ हैं तो इसलिए लराई अस्पस्थ है और विहार की जंता ने मन बन जी ने कहा कि आज क्यों एंडिये नेता को व्यक्तिगत हामले करने पड़ते हैं कौन किनके कितने बचे हैं तो बेटी बाप के रिष्टे को कलंकित किया जा रहा है तो लगता चुकी एंडिये नेताओं के पास कोई मुद्दा नहीं है कोई उपलब्धियां गिनाने के लिए कि सरकार दस साल से केंडर में इंडिये की सरकार नरेंदर मोधी जी की सरकार करूंगी जो हैं जो बयान आ रहे हों कि जुबारे में फिसलती क्यों नसराती है पूजा जी वही तो बोल्ड है आप देखिए न हमारे नेता अधर में तेजस्वी आदर जी को मुद्दे की बात करते हैं गरीबी बिरोजगारी भुखमरी तमाम सवालों को बात करते हैं लेकिन एंडिये के नेता फिर तो आप महाम ने तो अपनी बातों में कहा कि आप सुन सब्सक्राइब कर रहा है किस तरह का विडियो पेश कर रहे हैं जो बयान है वो सब के सामने हैं लेकिन अगर पूरे अरुन जी पूरे भासन की बात कर रहे हैं तो तेजस्वी यादव का बोलने का क्या मतलब था नहीं मतलब था इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है आप कैमरे के सामने क्या बोल रहे हैं आप भासन में क्या बोल रहे हैं नीशी तोर पर तेजस्वी आपने भासन में थे जस्वी यादव ने क्या का थे जस्वी यादव ने यह कहा कि अगर आप भिमां भारती को बोट नहीं करते हैं तो आप NDA को बोट करें पपू यादव को बोट ना करें उनके कहने के पीछे का जो मतलब जी पूरी लाइन फर्स लाइन में आप ने जो कहा सार उनका वही खा लेकिन आप जो कह रहे हैं वही शौट क्लिप पूरा अगर संदर्व देखेंगे इमंदारी से आपके पास क्लिप होगा सोरफ जी अंतरात्मा पर हाथ रख कर ने अंतरात्मा लिए आद्व के पोलने का तात्वर वही था वो बोलना वही चाहते थे कि अगर आप विमाभहरती को बोट नहीं कर玩 लեղे हैं इसका मतलब है कि आप Nडिय को सब़ो면ãy्ड कर रहे है तीक है लेकिन कैम श्रूर के सकता है कि आप सीधे तोर पर पपू यादव को बोट ना करें मतलब दो दिन निकाले जा सकते हैं अब वो आ सामने वाला पर डिपेंड करता है कि वो मतलब क्या निकालेगा इसका अरुन जी हे मेरे पास वीरजियो है छोड़ा जीससे तरह की बात आप वोन देवे के फूरा वींदियो है भीまた विजिवह आレजेत्या आप एकवार सुन लिए नहीं अरुन जी अफे कवार सुन लिजें खुद ऑंना रहा हूं न बहुत कि हमें तो आवाज नहीं हा पारी है अरुजी हम लोगों को आज सवाल यह नहीं है सवाल जी वही वीडियो क्लिप आदर्निय नेता परतिपक्ष तेजस्वी आदप जी ने अपनी ट्वीटर हैंडल पे डाला है पूरा आप देख सकते हैं अरुजी लेकिन ये अरुजी यह कुछी अखवार जो पच्षकार है और कुछी पोटल चैनल जो बिके हुए हैं एक पच्षिया काम कर रहे हैं उससे का परिणाम है और ऐसा कहीं किसी भी बड़े चैनल ने इस तरह की बात नहीं किया आप बताएए आपने चलाया क्या आपके प्रतिश्टित चैनल है निस प्रतिवाजी पुजा जी हमारे नेता ने जितना काम किया है ने बिहार में बिहार के लिए वह मुद्धों की कमी नहीं है हम मुद्धों की ही बात करते हैं और मुद्धों पड़ी हम वोट मांग रहे हैं अडवाई हमारे नेता अंगले स्रीश्टित कुमार जी ने पूरे देश में मिशाल कायम किया है पूरे देश का बिहार वह पहला राज है जहां कि इतने विकास के काम हुए है जंगल राज स उन्होंने विहार को मुक्ति दिलाई है और आपका यह मुद्धे नहीं है अडवाई हमारे पास विकास का मुद्धा है जंता के हीतों की बात हम करते हैं और उन्हीं काम के अधार पर हम जंता के समक्ष बोट मांगते हैं अगर उन्हों के बात बैका जी तो प्रतिवाजी मेरा सवाल सुन लेजे ना परतिवाजी आप कह रही है कि मुद्धो की कमी नहीं है और नितीज कुमार की ताफी सारी उपलब्दियां है जिसे वो जंता के सामने रख सकते हैं और रख भी रहे हैं है तो यह सब जंता के सामने बताने की क्या जरूरत है कि लालूप्रसाद्श आदक कि इतनी बेटियाarte यह हँας है हम तो हमारे दो का ओनारा सरकार और यह जम आरा है लो हमारे नाडा औरस chutुख आज जो हिस लिए हratorाल जैट को फ्राहिं किन्के कितने dh truc न में लिए अपने qyrie के लिए था रहे है थे किटने बच्चे हैं इस नवक हुआ थे पर लगा जीजागा कितने नौपी कर रहे हैं कैसे सब सबता में आए सबको सबता पता है मैं तो कहती हूँ आर जेडी के कारे करता पता नहीं कितना पैसंस रखते हैं इतने वरकर। परतीमा जी मुझे ये वताइए कि नितीज कुमार करीब 40 सालों से राजनीती कर रहा है 40 सालों से वो जनता के सामने जा भी रहे हैं और संबोधन भी कर रहे हैं जनता को लेकिन आज तक उन्होंने इस तरह की बाते क्यों नहीं की आप बता दिए ना लालो परसाद यादब के जो बेटे और बेटिया है वो आज पॉल्टिक्स में नहीं आये पहले से लेकिन आपके नेता आज उस पात की चर्चा क्यों कर रहे हैं पहले क्यों नहीं कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं कि हमारा जितना बच्चा है सब एक-एक करके सब्सक्राइब का भी जो जाए यहीं राजिती है क्या आप बताएं पांच महीं है जब आप दो बार उनके साथ गये थे तभी यह बात आपको जानकारी नहीं थी कि लालु प्रसादिया दर कैसे अपने बेटे को और बेटी को आगे कर रहे हैं अब आप आपको क्या पता कल बहु को ले आए क्या पता कल चोथी पांच मी बेटी को भी ले आए आप आप नहीं जाना है ना जब लाएंगे तभी बात होंगी परतिमा जी ये तो कई सालों से दिख रहा था ना पहले राबरी देवी फिर ते जस्वी यादा फिर तेज परताप यादा फिर मीसा बरती ये सब तो आ चुके थे पॉल्टिक्स में आप लोगों को बयान बदलने लगा क्या आपकी बात है कि आप बाखी लोगों को कब समय दीजिएगा बाकी लोगों को कम मौका दीजिएगा जो वर्सों से आपका जंडा उठा रहे हैं यह अभी ट्रेक मुद्दा है ना तो ये दो बार जब आपके नेता उनके पास गये असकी तो उचो समझना चाहिए था ना तौरफ जी मैं फिक्रोंगी आप करेक किजिए इसको हमारे निता कहीं नहीं गये थे लालो परसाथ यादव से बात करने के लिए मिलने के लिए आपके निता गये थे प्रटीमाजी आपके निता गये थे जट्वंदर बदलने से पहले आपके निता गये थे अच्छी बात है बोलने का आप कुछ भी बोल सकते हैं नितीज कुमार ने कभी पाला नहीं बदला कभी पर्टी नहीं मारी है पर्टीमाजी आपके निता ऐसे निता है जो मुकमंतरी बने रहने के लिए मुकमंतरी बनने के लिए मुकमंतरी बनने के लिए मुकमंतरी बनने के लिए मुकमंतरी बनने के लिए आप मारे ना मारे जनका सब जनती है पैसों सी को करना है जनका सब जांती है प्रक्राइब करना है कैसर साफ जी मुझे मुझे कहा जारा आवास पुरी साफ नहीं आ रही है हलो देखे आवास पुझा जी आप मुझे से कह रही है हेलो हाँ आपसे सवाल है आपकी सवाल आवाज नहीं आएंगे आप सरा मुझे आप देखे मैं बहुत बहर से बीस मिनट से और परवक्ताओं की बाप में सुन रहा था देखे जो टॉपिक है कि हमें जितने भी हमारे पॉलिटीशन है यह राजनेता है क्या उनको अपनी शब्दों की मर्यादा चुनाओं के दारां रखनी चाहें ने रखनी चाहें ने रखन किसी परजातन्त में शब्दों की मर्यादा रखना बहुत बई है कि अगर परजातन्त है जिमक्राइसी है उसमें होना चाहिए हम किसी के व्यक्तिगत पर अगर कोई कोई भी व्यक्ति जो प्रहार करता है यह कहीं भी दूस नहीं माना जा सकता जैसे हमारे परदान मंत्री भी कुछ बाते की हैं मोगल मास मचली और घुसपैट है मुसल्मान इस तरी बातों शच्छों का चैन करकर के यह बहुत ही बुरी बात कोई नौ बच्चे पैदा करता है तो कोई साथ बच्चे पढ़ता है यह पूरी तरह परजातन्त के खिलाफ ए अपर जो लोगों के वी पुरिया में नियुक्ति है नियुक्ति अपर कंडर के हैं तो हम के बारे में कहेंगे हम सब कंग्रेस के लोग भी क्योंकि कि घ्रप चाह से हिर तो गडबंदन के उमिदवार को नहीं हो रही है नेदलिय कढ़े हुए है वो उनकी अपनी मन्षा थी ठीक है कॉंग्रेस उन्हें उन्हें जो एंक किया था लेकिन इस नहीं किया दिए तो कभी गडबंदन के प्पो यादफिक में पात की ती मेरी बात एक और मैं कहना चाहूंगा पतिवा सिंग जी इतला जो है अब बच्छे को नव बच्चों की बाते कर रही थी दिए बच्चे होना खलत बात नहीं है आज दुनिया जो है आबादी का जो इसलेशन करते हैं आबादी बरने से नाकामयाभी नहीं होती है यह पूरी दुनिया की सेंसें बखावे जो है उसको तोड़ना परा क्यूंकि वहां पे जो है नॉन वर्किंग लोग जो जिसे हम लोग बच्चे कहते हैं बुड़े होते हैं वो जो कि दिपेंडेंट होते हैं इसलिए जो यूथ होते हैं उनको काम करने के लिए अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए वर्ल्चाइज पॉलिसी थी उसको उन्हें ठीक किया इंजनेशनल ले पी देखेंगे यॉरॉप में देखेंगे या कि वहां पे नीचे जा रही है और निगेटिव हो रही है जर्मनी में, पोलैंड में, फ्रांस में, इकली में तो वहां लोग बाहर की लोगों को बुला बुला कर कि सिटिसन्शिप देख रहे हैं आयरलेंड में देखा होगा आपने कि वहां से पैसे दे रहे हैं 25-60 लाग उपे दे रहे हैं कि तुम आओ यह तो पॉपुलेशन कभी भी फैक्टर नहीं होता है देश के डवलपमेंट में, यह बात जिहन में डालें, यह समझ जाएं कि यह असल में सिर्फ एक मित है, जिस तरह से बता जाता है कि भारत में मुसल्मानों की जो अबादी जो है, जो बहुत बज़ा को क्या देखार रही दिखें, थोड़ी से आवाज मेरी आप साथ नहीं आरी, एक बार क्या सब्प्रशन क्या आता है, मुझे घटाएंगे? कैसर जी, आप से ये सवाल पूछा गया था, कि आपको क्या वजह क्या दिखाई दे रहा है, जो नेताओं का बयान जो है, जो मर्यादा, जिस तरीके से भासा की मर्यादा को तोड़ी जा रही है, उसकी वजह क्या आपको दिखाई दे रहा है? सौरब जी, आपने जो शुरू में जो आपने जो कहा था, बहुत सही कहा था, मैं उसे आपसे पूरी तरह से सहमत हूँ, कि लोग फरस्टेशन में, उनकी अपचाहएं इतनी जादा हो चुकी है, कि वो फरस्टेशन में इस पर व्यक्ति गटिका टिपनी करते हैं, जो कि इ आपके मने देश की लिडर कहला आते हैं, उन्होंने इस तरह के कितनी हैं, वो कि बहुत की प्रशंत करें जो शुरू नहीं देता है, किसी भी जगह पे चाहएं, किसी राज में हो, किसी देश में हो, किसी मुढ़ करना एक गुम हो, किसी भी तरह इसको और अनों के इस अग अगर आप मीशा भारती के बयान को अगर आप देखेंगे, अगर आप तेजस्पी यादव के बयान को देखेंगे, तो वो पलटवार ही है, जिस तरीके का बयान नितीज कुमार का है, सेम उसी तरीके से थोरा सा उपर नीचे, इन लोगों का भी बयान है, कि अगर इंडिया कटवन्दन की सरकार केंदर में बनी, तो सारे पीजे पी के नेताओं को जेल भेज देंगे, तेजस्पी यादव कल ये बतार है, अगर आपने क्योंकि आपने देखा कि पूरी तरह से जो है, अभी सप्ता पक्ष के लोग, किस तरह से जो विपक्ष के लोगों को बीना कार किसी आपने के लिए को दबाने के लिए विए हमा मिंननंगे बोल सकते है लेकिन सचाही क्या है, ये इंडिया गंदम गंडु में होता है, कि अगर मैं सतुन में आउंगा जो एड़ी के लिए जो ऐग नाउन बना गया था परवरतन डिधर शाला है, किस लिए बना गया था पूरी तरह से कानून बना करके बिना इंटुविशन के नेताओं को इसे इस्तेमाल के आता है वैसे लोग आगी यही एडी जो है आखिर क्या हो जाता है जो सता पक्षमी जिसके बारे में इसके प्रशाज हो गया है इसके साम पिश हो गया है किया वज़ा है क्या वज़ा को दिख रहा है कि अगर एक को प्रॉप्टी कर रहे हैं प्रशाज हो जाता है कि अगर एक कम पर बड़ी बजारी है पुज़ा जी आवाज जा रही है मेरी पुज़ा जी आवाज जा रही है मेरे झीशा जा पूजा जी मेफे पीके बाएना की आवाज का पर्राट से वह सब के साथ सब की उन्नती के लिए काम कां़osphा का किया ह। और ये लगातार भार्की जन्ता पार्टी के उपर ब्लेम गेम जो है ये इंडी एलाइंस के लोग जो है ये खेल रहे हैं ये लोग कभी भी अपने नीती नियत और चरित्र को कभी नहीं देखते हैं लेकिन दूसरे के नीती नियत और चरित्र पर दाग लगाने के काम करते है आज आधर्मिय प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदीजे, जिन्हें पूरा देश गरीबों के बेटे के रूप में जानता है, गरीबों की आवाज के रूप में जानता है, तो वो जिस प्रकार से काम कर रहे हैं, माताओं के लिए, बहनों के लिए, बिहार की युवाओं के लिए संपूर्ण देश के युवाव के लिए और संपूर्ण देश के लिए ये बार-बार नौकरी की बात करते हैं मैं नौकरी पर डाटा निकाल करके आया हूं कि लाखों नौकरिया जो है वारती जंता पाटी के मित्रितों में प्रदान की गए आज भारत जो है वो पांचवी सबसे बड़ी GDP बनाया है इसके लिए सबसे महत्तपूर्ण क्या था सबसे महत पूर्ण है कि उर्जा सेक्यूरिटी जो है उसको हम लेकर के आया तो उर्जा सेक्यूरिटी में जब कहीं पुरा भारत जो है दूसरी डेशों पर डिपेंडेंट है कॉंगरिस के काल में उससे आगे बढ़कर आज हम निर्यातिक के रूप में निकल करके आ रहे हैं लेकिन मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये इंडी अलायंस के लोगों का मूल चरित रहे सिर्फ माता और बहनों को गाली देना अपमानित करवाने का काम करना इनके एक नेता हैं मैं पुछना चाहता हूं कि ये जो RJD के जो मुखिया है लालू जी उनके सुकुत्र क्या इतना कमजूर है RJD का नेत्रित कि मंच पे वो स्वैम खड़े रहते हैं और मंच के नीचे एक बैलित मा को गाली दी जाती है और गाली दी जाती है और वहाँ बैट करके वो जब चुप होके सुनते हैं तो सुनने का मतलब क्या होता है ये तो मुख समर्थन करना होता अ हाज है और हनुमान जेयन्ति के दिन हनुमान जी के उपर ये लोग कहते हैं कि बीना पूच का हनुमान किससे तुलना करते हैं ये भी तो देखना पड़ेगा ना किस प्रकार से एक दलित मा को गाली दी जाती है उनके बच्चों को लेकर कितने बच्चे हैं कितने कोई इतना बच्चा पायदा करता है कि इस तरह की सवाल उखाते हैं तब आपका क्या रियक्शन होगा समुझे शांग जी देखें पूजा जी मैं उस पर्ष प्रूप से बत भार्ती जनता पाठी का वरतम और ततकाल का जो नेत्रत था उसने मिल करके इस जंग्रवाद को उखाड़ने का काम किया आप उस समय की वीडियोज वगरे को निकाल करके देखें कि किस प्रकार से आपने देखा होगा कि आतंक का प्रयाय पुरा बिहार बना हुआ था उस आ भार्ती जनता पाठी के नेत्रत और मितीस कुमार जी में मिल करके किया और आज जब वो एक अविवावा की तरह एक पूरे परिवार की तरह पूरे बिहार को जो वैक्ती परिवार समझता हो और भार्ती जनता पाठी का नेत्रत तो जिस परकार से पूरे बिहार के परिवा पूजा जी कहीं न कहीं पुर्वाग्रह से गरशित नहीं होना चाहिए, कौन से राजय में मंतरी जो है वो नौकरी बाढ़ता है और मुख्य मंतरी जो है वो नौकरी नहीं बढ़ देता है, यह भी तो देखने की बात है, भारतीय जन्ता पाटी ने और MBA की सरकार ने, बिल कर के सिक्षकों के सम्मान की लडाई लड़ी, उनको नौकरी देने का काम किया, यह लोग तो क्रेजिट चोर है, न? नहीं कहीं, क्रेजिट चोरी करने का काम करते हैं पुजा जी नितीज जी ने लगातार बताया है विभिन्न मंचो के माध्यम से और भारती जंता पार्टी के जो हमारी अशश्वी नेता है उन सभी लेश विशो पर बताया है मैं आपको दो तीन चीजे बताना चाहूंगा 34 क्रोड से जादा लोगों को DVT के माध्यम से उनके खाते में पैसे डाले गया तो ये 34 क्रोड लोगों को जब पैसे डाले जा रहे थे तो एक वेक्ति के द्वारा तो ये काम नहीं हुआ चोंती स करोड लोगों को आईश्मान भारत योजना के माध्यम से उनका इलाज करवाया गया तो ये योजना जो है लाने के समय क्या डॉक्टर इंजिनियर। डोक्तर्स जो है और मर्सिस जो हैं उनकी बाहली नहीं हुई थि क्या यह वहाँ बाह गवी कि तबही तो उन लो लालु जी जुट करने का लालु जी काम किया खत्रा चोरी करने काम इन्हीं के तो अप्ग्रेड़ से अभी इसी परकार का सब गूपा चोड़ते रहेंगे। यह लोग तो Sanatan को डाली जिलवाने वॉले लोग हैं THEM, अउम तो धर्मको बचाने वॉल वाले लोग है सौध कॉरूड से भी ज्यादा हिदू इस देश में रहते है कुझा नाख करते है पुजा जी पुजा जी बात चाहे बजरंग बली की हो चाहे मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान स्री राम चंदर जी के जीवन चरित्र विचार और संस्कारों पर भारती जंता पाटी की नहीं रखी हुली है अगर कोई व्यक्ति हमें अगर कोई वैक्ति अगर राम चंदर जी के संसकारों को गाली देने का काम करेगा तो हम तो लड़ाई लड़ेंगे ना कुई वेक्ती रामचरीतर मानस को को टे सिय जानाइड बताने का देखा हम तो लड़ाई लड़ेंगे लन कुई हिंदू के आत्म संवान पे उंगली उठाएगा तो हम तो लडाई लडेंगे नाните अथिकारों को अगर को छ्हिनने की बात करेगा तो हम तो लडाई लडेंगे न हम तो सीना थान के कहते हैं कि करते हैं और उनकी रख्षा के लिए प्रतिवर्दिता के साथ हम काम करें तो करते हैं कभी भी कुझा जी मैंने भी आपके चैनल के बाद माध्यम से बहुत बाद गुला है कि मदर्सा चाप गुंडा तंतर के खिला भारती जनता पाटी हमेशा से लड़ती रहती है हरा रंका पोँच रगा के घूमने वाले जो लोग हैं जो समय पर कभी हरा रंका पोँच रगा लेते हैं कभी माध्य पर मदर्सा से निकला हुआ पेंट लगा के उसका नाम चंदन रख देते हैं इस पर भी बोलता हूं लेकिन ये मदर्सा चाप गुंडा तंतर कहने का क्या मतलब होता ये भी समझना है कहीं न कहीं मदर्सा में बैट कर अगर मुसल्मानों को कोई बर्गलाने का काम करेगा देश विरोधी गति वीधियों में जबरन सामिल कराने का काम करेगा तो निश्चित रूप से वैसे लोगों के शिलाफ को बोलना पड़ेगा न देखिए पूजा जी पूड़े अभी लोग सभा का जो चुनाव बिहार हो या अन्य राजयों में या फिल जो भी सिर्ष्ट ने परधान मंत्री जी से लेकर इनके जो इस्टेट लेवल के निता है कोई भुद्द्धे की बात नहीं कर न वह महांगाई पर बात करते नहीं सुना होगा देश का जो हलाद है 46 साल के बाब जो है सबसे जी ज्यादा वायां चरथ हैंतलि कि सासंकाल में इसे बात यह लोग पूजा जी दो हजार चोदर देश पर 55 लाख हजार करज यह दस साल के दोरा अंतर से भारतिय जनता पार्टी आई दोस्व पांच लाख हजार करज हो गया यह इनका डेवलप्मेंट यह राष्ट निर्मान परतेक व्यक्ति पर आज जो है देर लाख से अधिक कर्ज है यह भारतिय जनता पार्टी का काम और बिहार में हमने जो 17 महने में काम करके दिखाया दिश्यादर जी ने एक साथी बोल कि दे सकता है कि इनका कहना सही 10 लाख जब हमारे नीता त्यस्वी जी ने 2020 के लियार विदान क्वा चुनाओं में नोकली देने की बात कहीं वह ही में मंत्री इस कुमार जी ने कहा प्लाट या नोकली देंगे पैसा कहा चलाएंगे आपने आपने देखा करेंगे वही तो सवाल करते से कहां से नोकली देंगे लेकिन हमने 17 महने के दोरां तेज़ेफ्री आदर जी ने कर दिखाया पास लाट नोकली देने में नेता प्रतिपक्ष को पता भी है कि उनकी भूमी का क्या होती है अधर वाली देंगे जी तुन देखाया है उनको पास लाट पास लाट नोकली देखाया कि प्रतिपक्ष को पास लाट था जब्सक्षिए है पूजा जी पूरा संत्र काम करता है जाने क्रेडिट लेने टेजसरी आदो जी कि हम पूजा जी क्रेडिट तो जनता दे रही है करते हैं जी सारे चीज पूजा जी पूजा जी तो जी सबस्क्राइब बताना चाहता हूं कि अधर स्था जी तो जाने से दिभाद में चलें नॉक्ति लेड़ेए पुजा जी, अरुन जी, प्रतिभा जी, मैं एक बहुत ही महत्पूर्ण विशय रखना चाहता हूँ, प्रतिभा जी, पुजा जी, अरुन भाई एक बहुत ही महत्पूर्ण विशय रखना चाहता हूँ, ओडियो जी, तो घर्म जी, ऐरुन जी, अरुन जी एक बहुत ही महत्पूर्ण विशय समय काफ़ी कम मिलता मुझे है, इसलिए थोड़ा सा विशय रखने दिया जैए, पूजा जी मैं सिर्फ इतना बताऊंगा कि आजादी के 70 साल बाद भी 2014 तक कडोडों लोग ऐसे थे जिनको अंधेरों में रहना पड़ता था प्रणान मंत्री जी के द्वारpassen 1000 का टार्गेट रहा गया ताँकि प्रतेक मोहले को प्रतेक कत्वे को नौजे निकाला और यह इदेस को अंधेडे से निकाला गया पूजा जिए वही बता रहाँ जब बीस को 1,000 दिनों के लक्ष में वही बता रहाँ न अरुजी बोलने दीजेगा तुब बताएंगे न अरुजी अरे गला का नस पट जाएगा अरुजी कम चिल्लाइए जादा रोलिएगा न तो फिर कंदा नहीं मिलेगा उनके उनके दिनों का target रखा गया पूरे देश को अंदेरे से बाहर निकालने का और 987 दिनों में भार्रकी जनता पाटी ने उस सीच को पूरा कर लिया तो 987 दिनों में जब पूरा किया तो उसके लिए मैंपावर कहां से आया तो मैंपावर तो इस चित रूप से नौकरियों का स्रीजन हुआ तब ही तो इतने बड़े लक्षे के प्रती जो है वो हम आगे बड़े जिवास में इंधन के विशह में अगर बात होगी तो जिवास प्रते एक ताल पांच से जादा नौकरिया हमें दिये बता तो रहे हैं आपने क्या दिया है पुरे बियार को आपके चलाने का काम किया परागियों की पाची चलाने का काम किया हंगी तो ओ्री मोग।ल् से असना में यदितो शिवास मदह में ऑां जोכלिषी की तो नौकरिया ट Cont餮